Hello everyone, this is Shivangi, welcome to SHIVclasses. Video में डिस्कस करने वाले हैं various macro economic school of thought, दोनों ही लैंग्वेजेस में डिस्कस करेंगे। ये आपका टॉपिक 102 और 002 दोनों में ही है, ठीक है। तो क्लासिकल इकोनॉमिस्ट पहले आते हैं क्लासिकल के बारे में। तो क्लासिकल इकोनॉमिस्ट क्या बोलते थे कि जो प्राइस है, वेजेस हैं और जो रेट्स हैं, इंटरेस्ट रेट है, फ्लेक्सिबल है और मार्केट जो है वो क्लियर है जब तक कि कोई गवर्नमेंट पॉलिसी उसको प्रिवेंट नहीं करती। और ये किसकी थ्योरी के ऊपर बेस्ड है, एडम स्मिथ की। तो जो टर्म क्लासिकल इकोनॉमिस्ट है ये कोई एक्चुअल में हम बोले तो एक स्कूल ऑफ मैक्रो इकोनॉमिक थॉट नहीं है, लेकिन एक ये लेबल दिया गया था आ, किसके द्वारा, सबसे पहले कार्ल मार्क्स के द्वारा और बाद में केन्स के द्वारा, जो डिनोट करते हैं प्रीवियस इकोनॉमिक थिंकर को, ठीक है, और जिनसे वो पूरे क्या हैं, डिसएग्रीड हैं कि भाई जो उन्होंने बोला है वो उसको नहीं मानते हैं। फिर आते हैं केंजियन। तो केंजियन जो थे, केंजियन इकोनॉमिस्ट जो थे वो फाउंड किए गए मेनली जो किसके ऊपर बेस्ड था, जॉन मेनार्ड केन्स के ऊपर। और जो बिगिनिंग थी मैक्रो इकोनॉमिक्स की, उन्होंने सेपरेट करा किसको, माइक्रो को मैक्रो से। केंजियन जो थे वो फोकस करते थे एग्रीगेट डिमांड पे, जो आ, इनका जो एग्रीगेट डिमांड था, उनका जो प्रिंसिपल फैक्टर था वो कौन सा था, अनएम्प्लॉयमेंट और बिजनेस साइकिल, ठीक है, अनएम्प्लॉयमेंट और बिजनेस साइकिल थी। केंजियन इकोनॉमिक्स बिलीव करते थे कि जो बिजनेस साइकिल है, ठीक है, बिजनेस साइकिल में क्या होता है भाई, बूम होता है, रिसेशन होता है, डिप्रेशन होता है। तो जो केंजियन इकोनॉमिस्ट थे वो बिलीव करते थे जो बिजनेस साइकिल है उसको हम मैनेज कर सकते हैं भाई, उसको मैनेज कर सकते हैं किसके द्वारा, एक्टिव गवर्नमेंट इंटरवेंशन के द्वारा, कि भाई गवर्नमेंट का इंटरवेंशन यहाँ पे क्या है ज़रूरी है। और गवर्नमेंट का इंटरवेंशन किसके थ्रू, फिस्कल पॉलिसी के थ्रू। फिस्कल पॉलिसी में गवर्नमेंट के दो टूल होते हैं, कौन कौन से, हमारे टैक्स होता है और गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर होता है। तो रिसेशन के टाइम पर गवर्नमेंट क्या करेगी, डिमांड को बढ़ाने के लिए। भाई रिसेशन के टाइम पे क्या होता है, लोगों की नौकरियाँ चली जाती हैं, लोगों के पास पैसा नहीं होगा, पैसा नहीं होगा तो डिमांड नहीं होगी, तो यहाँ पे गवर्नमेंट खर्चा ज़्यादा करेगी, स्पेंड ज़्यादा करेगी, तो जिससे क्या हो, डिमांड इंक्रीज हो, ठीक है। ये टैक्सेस क्या होंगे, कट होंगे, टैक्सेस कट होंगे तो हमारी जो परचेजिंग पावर है वो इंक्रीज होगी। तो फिर इसी तरीके से अब जब इन्फ्लेशन आ जाएगा तो टैक्सेस इंक्रीज कर दिए जाएँगे, ठीक है, गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर कम हो जाएगा, तो उससे क्या होगा, फिर से जो प्राइस है वो अपने इक्विलिब्रियम प्राइस पे आ जाएँगे, ठीक है, जो प्राइस हाई हुए थे वो कम हो जाएँगे। और ये क्या बिलीव करते थे कि मॉनेटरी पॉलिसी, मॉनेटरी पॉलिसी भी में, में भी ये बिलीव करते थे, जहाँ पे सेंट्रल बैंक जो है स्टिमुलेट करेगा किसको, मॉनेटरी पॉलिसी के थ्रू। भाई मॉनेटरी पॉलिसी में जिसमें क्या क्या आता है हमारा, रेपो रेट है, ठीक है, सी आर आर है, एस एल आर है, तो इसमें जो सेंट्रल बैंक है वो स्टिमुलेट करेगा लेंडिंग को कि भाई कितना लोन देना है, भाई ज़्यादा लोन की, भाई अगर मार्केट में डिमांड कम है तो जो इंटरेस्ट रेट है वो कम कर दिए जाएँगे, ठीक है, कि लोन की डिमांड अगर कम हो रही है तो इंटरेस्ट रेट कम कर दिए जाएँगे ताकि लोग ज़्यादा से ज़्यादा जो है जो है लोन की डिमांड करें। और इसी का जो लोन की डिमांड ज़्यादा हो रही है तो जो रेट्स हैं वो इंक्रीज़ कर दिए जाएँगे, ठीक है। तो केंजियन इकॉनमी बिलीव करते थे कुछ रिजिडिटी भी होनी चाहिए सिस्टम के अंदर, लाइक स्टिकी प्राइस जो प्रिवेंट करेंगे किसको, जो क्लियर करने के लिए सप्लाई और डिमांड को।
फिर नेक्स्ट आते हैं हमारे मॉनेटरिस्ट। मॉनेटरी स्कूल जो ब्रांच, जो मॉनेटरी स्कूल है वो किसकी ब्रांच है, केंजियन इकोनॉमिस्ट की है। और इसमें जो मेन जो हम इसका जो क्रेडिट देंगे इसके इसके ऊपर काम को वो मिल्टन फ्रीडमैन को देंगे। तो इसमें जो इन्होंने एक्सटेंड करा था, जो केंजियन का मॉडल था उसको एक्सटेंड करा था। मॉनेटरिस्ट ने आर्ग्यू करा कि जो मॉनेटरी पॉलिसी है वो ज़्यादा इफेक्टिव है, डिजायरेबल पॉलिसी टूल है मैनेज करने के लिए एग्रीगेट डिमांड को। अभी हमने पढ़ा कि जो केंजियन इकोनॉमिस्ट थे, ठीक है, जिसको किसका भाई किसके ऊपर जिसने स्टार्ट करा था, जॉन मेनार्ड केन्स ने, ठीक है, उन्होंने बोलता फिस्कल पॉलिसी ज़्यादा अच्छी है एग्रीगेट डिमांड को मैनेज करने के लिए। लेकिन यहाँ मॉनेटरिस्ट आ गए, मॉनेटरिस्ट से आप याद रखेंगे मॉनेटरी पॉलिसी। तो इन्होंने किसके ऊपर फोकस करा है, मॉनेटरी पॉलिसी के ऊपर, कि मॉनेटरी पॉलिसी ज़्यादा इफेक्टिव भाई एक इफेक्टिव टूल है मैनेज करने के लिए हमारे एग्रीगेट डिमांड को। फिर नेक्स्ट आते हैं हमारे न्यू क्लासिकल। तो न्यू क्लासिकल जो स्कूल है उसको मैं किसके साथ, न्यू केंजियन के साथ। और ये मेनली जो बिल्ड था वो क्या था कि माइक्रो को हमें किसके साथ इंटीग्रेट करना है, मिलाना है मैक्रो के साथ, और हमें क्या रिजॉल्व करना है, जो थियोटिकल जो कॉन्ट्राडिक्शन है किसके बीच में, इन दो सब्जेक्ट के बीच में, माइक्रो और मैक्रो के बीच में। न्यू क्लासिकल जो स्कूल है वो किसके ऊपर फोकस करते हैं, ज़्यादा एम्फेसाइज करते हैं, जोर देते हैं जो इम्पोर्टेंस है माइक्रो इकोनॉमिक्स का। और मॉडल्स जो किस पे भी और किसके ऊपर बेस्ड है मॉडल, माइक्रो इकोनॉमिक के ऊपर बेस्ड है। और न्यू क्लासिकल इकोनॉमिस्ट एज्यूम करते हैं कि जो जितने भी एजेंट्स हैं वो भाई चाहे वो प्रोड्यूसर है चाहे कंज्यूमर है, वो सब अपनी जो यूटिलिटी है उसको मैक्सिमाइज यहाँ पे करना चाहते हैं। और सभी की कैसी एक्सपेक्टेशन है, रैशनल एक्सपेक्टेशन है, और वो उसको किसके साथ इनकॉर्पोरेट कर रहे हैं, किसके साथ मिला रहे हैं, मैक्रो इकोनॉमिक के मॉडल के साथ यहाँ पे मिला रहे हैं। तो न्यू जो क्लासिकल इकोनॉमिस्ट थे वो बिलीव करते थे कि जो अनएम्प्लॉयमेंट होती है, जो बेरोजगारी होती है, वो ज़्यादातर वॉलेंट्री होती है, स्वैच्छिक होती है, लोग अपनी इच्छा से क्या है, बेरोज़गार हैं। और जो हमारी जो डिस्क्रिशनरी फिस्कल पॉलिसी है वो कैसी है, डीस्टेबलाइज अस्थिर करती है इस चीज़ को। और जब इन्फ्लेशन, भाई इन्फ्लेशन को हम कंट्रोल कर सकते हैं किसके द्वारा, मॉनेटरी पॉलिसी के द्वारा, फिस्कल पॉलिसी के द्वारा हम नहीं कर सकते कि भाई हम टैक्सेस इंक्रीज कर दें। यहाँ पे वो फोकस कर रहे हैं किसको, कि भाई मॉनेटरी पॉलिसी को अगर हम इस्तेमाल करेंगे, भाई हम जो हैं अगर हम ब्याज की दरें बढ़ा देंगे तो लोग डिमांड कम करेंगे, डिमांड कम होगी तो इन्फ्लेशन अपने आप में जो क्या होगा, कंट्रोल हो जाएगा, ठीक है। फिर आता है हमारा न्यू केंजियन। न्यू केंजियन में क्या है भाई इन्होंने भी किसके अटैम्प्ट करा है कि उन्होंने भी माइक्रो इकोनॉमिक फाउंडेशन को ऐड करा है किसके साथ, जो ट्रेडिशनल केंजियन इकोनॉमिक थ्योरी थी। न्यू केंजियन एक्सेप्ट करते हैं कि जो हाउस होल्ड है, फर्म है, वो ऑपरेट करते हैं किसके ऊपर बेस्ड है, रैशनल एक्सपेक्टेशन के ऊपर, और वो मेंटेन करके रखते हैं कि मार्केट, ये बहुत सारी वैरायटी हैं किसकी, मार्केट फेलियर की, जिसमें क्या क्या है कि भाई मार्केट फेलियर में क्या है कि एफिशिएंसी की कमी है, ठीक है, जिसमें इंक्लूड है स्टिकी प्राइस, वेजेस है, ठीक है। अब स्टिकनेस की वजह की भाई बहुत ज़्यादा रिजिड है प्राइस, भाई ज़्यादा जो है प्राइस में अप डाउन नहीं हो रहा है। तो गवर्नमेंट इंप्रूव कर सकती है मैक्रो इकोनॉमिक कंडीशन भाई इसको किसके थ्रू? फिस्कल और मॉनेटरी, भाई दोनों का इस्तेमाल करके, फिस्कल और मॉनेटरी पॉलिसी के थ्रू दोनों का ही। भाई अगर प्राइस ज़्यादा हाई हो रहे हैं तो क्या हो रहा है कि टैक्सेस कम कर दिए जाएँ, ठीक है। और अगर प्राइस क्या हो रहे हैं, कम हो रहे हैं, ठीक है, प्राइस कम हो रहे हैं तो भाई लोग क्या, सॉरी प्राइस ज़्यादा हो रहे हैं, इसका मतलब लोग ज़्यादा डिमांड करें, लोगों के हाथ में पैसा है तो उसको कम करने के लिए जो है टैक्सेस इंक्रीज़ किए जाएँगे ताकि लोग डिमांड कम करें तो जो प्राइस है वो डाउन हो जाएँगे, ठीक है। इसी तरीके मॉनेटरी पॉलिसी में ब्याज की दरें बढ़ा देंगे तो लोग डिमांड कम करेंगे, लोन की लोन की डिमांड कम होगी तो जो प्राइस है वो क्या आ जाएँगे, इक्विलिब्रियम प्राइस पे आ जाएँगे। लास्ट है हमारा ऑस्ट्रेलियन ऑस्ट्रियन स्कूल जो है एक ओल्डर स्कूल है इकोनॉमिक्स का, जिसे हम देख रहे हैं कि इसका फिर से क्या हो रहा है, पुनरुत्थान हम देख सकते हैं इसका। तो ऑस्ट्रेलियन इकोनॉमिक थ्योरी जो है वो मेनली अप्लाई होती है किसमें, माइक्रो इकोनॉमिक में। आ, ये इसको हम ये भी बोल सकते हैं सो कॉल्ड क्लासिकल इकोनॉमिक्स, इन्होंने कभी भी सेपरेट नहीं करा माइक्रो और मैक्रो को, ठीक है। और ऑस्ट्रेलियन थ्योरी जो है उनकी एक इम्पॉर्टेंट इम्प्लीकेशन ये है कि ये कंसिडर करते हैं फॉर what, मतलब इन्होंने क्या करा है कि माइक्रो और मैक्रो को क्या करा है, सेपरेट नहीं करा। केन्जियन आए, उन्होंने जैसे क्लासिकल थे, उन्होंने एक ही एक ही माइक्रो जो है उसी पे फोकस करा, ठीक है। लेकिन केन्स के आने के बाद माइक्रो में से मैक्रो को अलग किया गया, ठीक है। उसी तरीके से जो थे ऑस्ट्रेलियन थे, तो यहाँ पे अगर हम देखें जो ऑस्ट्रियन बिजनेस साइकिल है वो थ्योरी जो है वो एक्सप्लेन करती है किसका सिंक्रोनाइज्ड यहाँ पे कि स्विंग होते हैं किसमें, इकोनॉमिक एक्टिविटी में अक्रॉस मार्केट ड्यू टू किसकी वजह से, मॉनेटरी पॉलिसी की वजह से कि जो बिजनेस साइकिल है, ठीक है, बिजनेस साइकिल में जो स्विंग आ रहा है, ठीक, कभी आ, क्या आ रहा है, बूम आ रहा है, ठीक है, कभी रिसेशन आ रहा है, कभी डिप्रेशन आ रहा है, वो किसकी वजह से हो रहा है, मॉनेटरी पॉलिसी की वजह से। And that role that money and banking plays linking market to each other and across time. तो यहाँ पे किसके ऊपर फोकस किया गया है, मॉनेटरी पॉलिसी को के ऊपर ही यहाँ पे भी फोकस किया गया है। तो ये थे हमारे various school of macro economics. I hope आपको क्लियर हो गए होंगे। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो like it, share and subscribe my channel. Thank you.